नमस्कार किसान बाइव, स्वागत हैं आप सभी का हमारे यूटूब चैनल एसका एगरी कल्चर में किसान बाइव, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि सर्सों की फसल में फलिया बनते समय या दाना भराव के समय वो कौन सी तीन बाते हैं जिनको हमें ध्यान में रखना है ताकि हमारे सर्सों की पैदावार में किसी भी परकार का कोई नुकसान ना हो तो इस वीडियो को आप आखिर तक देखते रहिए, लाइक कर दीजिए, चैनल पर नहीं हो वही बाते में आपके साथ शेयर करने वाला हूँ अगर इनको आप द्यान में रखते हो, फोलो करते हो तो आपको नुकसान नहीं होगा जिससे कि आपको अच्छा से अच्छा उत्पादन प्राप्त हो जाएगा किसान बाईयों वेसे तो जब सरसों में फलिया बन रही हो या दाना भराव का समय चल रहा हो उस टाइम पर किसी भी प्रकार की उर्वरकों का उपयोग नहीं करना है जो भी करना होता है हम पहले कर लेते हैं लेकिन यहां पर आपको कुछ मुख्य बाते जिनका ध्यान रखना अवश्यक है तो उन में से जो नंबर वन है वो यह है किसान बाईयों इस साल प्रजेंट में अभी भी जैसे जिन किसान बाईयों के सरसों में फूल आ गए या फलिया बनना शुरू हो रही जिन्होंने अगेती बुवाई की थी उनके मॉयले की सिकाइत आ रही है जो मच्छर आता है मॉयला मच्छर वो फूल के आसपास टैनियों पर बेड़ जाता है जिससे टैनियों की ग्रोथ रूख जाती है फलिया बनना बंध हो जाती है जिससे की फसल को काफी ज़्यादा नुकसान होता है तो इस बात का आप ध्यान रखे इस साल इसका अटेक देखा जा रहा है और कुछ ज़्यादा ही मात्रा में है तो आप जो है अगर आपके भी सरसों में मोईले का अटेक होता है तो तुरंत आप जो है केमिकल जो कीट ना सकाता है उसका उपयोग करें जिसा हम पिसली वीडियो में भी बता चुके है कि एमीडा वगेरा का स्प्रेय आप करके इसको खतम कर सकते हो तो ये काम आप समय रहते हैं जरूर कर लेना ताकि आपको किसी भ बाईयों के जमीने अच्छी होती है उन किसान बाईयों को इस बात को फॉलो नहीं करना है जिनकी जमीने बिल्कुल हलकी है पत्रीली जमीन है बार बार पानी के आफशकता पड़ती है उन किसान बाईयों के लिए दो पानी में फसल नहीं होती है उनको जब फसल में दाना कोई प्रॉब्लम ना आए आप उस चक्कर में ना रहे कि सरसों तो दो पानी की हैं दो पानी की सरसों हैं लेकिन अगर आपके पास अच्छी जमीन है तब हैं हलकी जमीन है तो एक पानी और आपको देना पड़ेगा दाना पराव के समय तो आपको किसी भी परकार का दाना में पराओ में किसी भी परकार का कोई नुकसान नहीं होगा तीसरी बात जो यहां पर आपको ध्यान रखनी है जिसकी वज़े से भी अगर आप ये गलती कर देते हो तो 20-25 परसेंट तक पैदावार गट सकती है वो है पाला गिरना रात में अत्यदिक ठड़ी की वज़े से जो ओस की बूंदे होती है वो फल्यों से पत्तों से चिपक जाती है और फसल जल जाती है जिससे कि वो फसल दूर से तो अच्छी दिखाई देती है लेकिन उसमें दाना भराव नहीं हो पाता है उन फल्यों के अंदर तो इसका भी आपको पूरा ध्यान रखना है जैसे ही आपको लगे कि आपके चेतर का पारा जो है बिल्कुल फाइनस में जा रहा है बिल्कुल गिरने वाला है रात को बरब गिर सकती है एसी परस्तितियों में आप खेत के चारो और धुमा करें रात के समय जाकर या फिर आप जो शाम के समय तीन-चार बजे जो सलपर डश्ट आती है उसका अपनी फसल पर छिरकाओ कर सकते हो जिससे की जो सलपर की डश्ट होती है वो पत्तों से चिपक जाती हो रात को जब वोश किरती है तो उसको पत्तों पर ठहरने नहीं देती है और वो वोश की बूंदे नीचे गिर जाती है जिससे आपकी फसल जो है पाले से सुरक्शित रहती है यह तीन मुख्य बाते जिनका आपको ध्यान रखना है ताकि आपको अपनी सर्सों में किसी भी परकार का कोई नुकसान ना उठाना पड़े तो उम्मीदे वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी लाइक सेर सब्सक्राइब जरूर कर देना मिलते हैं गली नई वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद